नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, बहुत सारे दोस्तों की रिक्वेस्ट आ रही थी कि सर Zerodha के ऊपर में कोई स्ट्रेटजी बनाइए जो कि अच्छी हो, प्रॉफिटेबल हो। तो देखिए, Zerodha में बहुत अच्छा टर्मिनल है, बहुत अच्छे अच्छे इंडिकेटर्स भी हैं, लेकिन जो Tradingview में जितनी वर्सेटाइल टाइप के इंडिकेटर्स हैं, उनके साथ में प्ले करने का जितना मौका है, उनमें जितना परम्यूटेशन कम्बिनेशन किया जा सकता है, वो Zerodha के साथ में नहीं मिलता है। अब Zerodha उतना ज़्यादा दे भी नहीं सकता है क्योंकि दोनों के काम अलग-अलग हैं। ये ट्रेडिंग टर्मिनल है और वो एनालिसिस टर्मिनल है। तो मैंने कोशिश किया Zerodha में, तो यहाँ मैं Zerodha में दो तीन स्ट्रेटजियाँ दूंगा, जिसमें आज ये एक कड़ी है। इसके पहले भी मैं कई स्ट्रेटजी दे चुका हूँ Zerodha में, उसका भी लिंक इस वीडियो में दे दूंगा, आप लोग देख लीजिएगा। तो यहाँ पे मैं आज एक स्ट्रेटजी दे रहा हूँ, इसको देखिए, आजमाइए, कैसी है ये बताइए। हालांकि जितना सेटिस्फैक्शन Tradingview में मिलता है उतना सेटिस्फैक्शन Zerodha में नहीं मिलता है। फिर भी जो लोग Zerodha के टर्मिनल में ही देख करके trading करना चाहते हैं या उनके लिए है। और रिक्वेस्ट ये है कि इससे trading करने से पहले आप इसको अच्छी तरह से टेस्ट कर लीजिए, इसकी बैक टेस्टिंग, पेपर trading, ये सब करके आप देख लीजिए। अगर आपको सेटिस्फैक्ट्री लगे तो ट्रेड कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, यहाँ पे मैंने तीन इंडिकेटर्स लगाए हैं। एक तो ये अरुण indicator है, दो मूविंग एवरेजेस लगाए हैं। अब इसमें ट्रेड कैसे करना है पहले ये बताते हैं और फिर कैसे लगाएंगे वो बताते हैं। तो देखिए, नीचे में जो अरुण indicator है, ये indicator इस तरह से नहीं है, इसमें मैंने काफ़ी कुछ फेरबदल किया है ताकि ये अच्छा सिग्नल दे सके। तो इसमें एंट्री कहाँ लेना है, पहले अरुण indicator को आप देखिए। अरुण indicator में यहाँ पे आपको ग्रीन लाइन यानी कि बाई पावर और रेड लाइन यानी कि सेल पावर के बीच में क्रॉसओवर हो रहा है। तो जहाँ पे क्रॉसओवर हो वहाँ पे आपको अलर्ट होना है एंट्री के लिए, एंट्री नहीं लेने का है। एंट्री कहाँ लेना है, जब सेल पावर यानी कि रेड लाइन बिल्कुल 100 के पास में चली जाए। यहाँ पे देखिए आपके राइट हैंड साइड में अरुण indicator में नंबर्स दिए हुए हैं 10 टू 100। तो जब ये 100 के पास पहुंच जाए एकदम बॉटम में, तो समझ लीजिए कि अब अच्छा मोमेंटम आएगा और वहाँ पे आपकी एंट्री होगी। और एंट्री के बाद जब तक सेलिंग पावर यानी कि रेड लाइन 100 के आसपास में रहती है तब तक आप ट्रेड में बने रह सकते हैं। हमने लिमिट के लिए हॉरिजॉन्टल लाइन लगा दिया है, आप हॉरिजॉन्टल लाइन लगा सकते हैं। और मैक्सिमम लिमिट है 85। 85 के अगर ऊपर सेलिंग पावर जाता है तो आपको ट्रेड से निकल जाना चाहिए। यहाँ पे हमने दो लाइनें लगाई हैं, एक तो 85 की और एक 92 की। 92 पर अगर पहुँच जाए तो आपको अलर्ट हो जाना चाहिए और 82 को अगर सेलिंग पावर क्रॉस कर जाए तो आपको ट्रेड से निकल जाना चाहिए, क्योंकि अब मोमेंटम जो है ये डाउन होगा। 85 से ऊपर जाने का मतलब है सेलिंग पावर के कि या तो मार्केट साइडवे होगा और या फिर मार्केट में करेक्शन या रिवर्सल आएगा। एक बार क्रॉस ओवर होने के बाद आपको ग्रीन लाइन के ऊपर में ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत नहीं है, आपको मेनली सेलिंग पावर के ऊपर में ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि जब सेलिंग पावर बढ़ेगा तो मार्केट या तो साइडवे होगा और या फिर डाउन जाएगा। जितना ज़्यादा सेलिंग पावर बढ़ेगा मार्केट उतना ज़्यादा साइडवे होगा या रिवर्स जाएगा। तो जैसे आपने यहाँ पे एंट्री लिया और यहाँ पे एंट्री लेने के बाद आप देख रहे हैं कि यहाँ तक सेलिंग पावर जो है वो हंड्रेड के पास में रहा, तो आप एक अच्छी रैली जो है एंजॉय कर सकते हैं। और आप देख रहे हैं कि यहाँ लगभग उन्नीस तीन सौ सत्तर के आसपास में आपको एंट्री मिली और प्राइस जो है उन्नीस चार सौ तीस से ऊपर गया था, तो अच्छी खासी जो है आपको यहाँ पे रैली देखने को मिली। और वही आपको सेलिंग के लिए भी करने का है। अब सेलिंग में देखिए क्रॉस ओवर हुआ, यहाँ पे क्रॉस ओवर हुआ और क्रॉस ओवर के बाद में आप देख रहे हैं बाइंग पावर जो है हंड्रेड के नीचे चला गया। अब हंड्रेड के नीचे जाने पर आप ट्रेड में बने रहिए जब तक कि बाइंग पावर 85 से ऊपर नहीं जाता है। 85 से ऊपर जाने पे आप एग्जिट कर जाइए और आप देखिए आपको काफ़ी अच्छा मोमेंटम एंजॉय करने को मिला। अब यहाँ पे देखिए केस अलग है, यहाँ पे क्रॉस ओवर कहाँ हुआ, बिल्कुल बॉटम में। सेलिंग पावर नीचे है तो आपको एक अच्छी बढ़त दिखाई दी, लेकिन जैसे ही सेलिंग पावर ऊपर बढ़ा आप देखिए मार्केट साइडवे हो गया और आप उस ट्रैप में फंस सकते हैं। तो इसीलिए जैसे ही अपोजिट पावर 85 से ऊपर जाए आपको वहाँ से एग्जिट कर जाने का है। तो इस तरह से आप हमेशा अच्छे मोमेंटम में ट्रेड करेंगे और जहाँ मार्केट के साइडवे होने का अंदेशा रहेगा वहाँ आप मार्केट से बाहर हो जाएंगे अपनी प्रॉफिट बुक करके। अब जैसे यहाँ पे देखिए काफ़ी अच्छी रैली दिखाई दी, यहाँ बहुत पहले से ही बुल पावर जो है ऊपर चला गया, लेकिन देखिए नीचे जो बियर पावर है वो ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर रहा है। तो जब बुल पावर ऊपर गया तो आप ट्रेड में एंट्री ले सकते हैं, लेकिन ये याद करके रखिए कि जब तक बियर पावर हंड्रेड के पास में नहीं पहुंचता है तब तक मार्केट में अच्छी रैली या अच्छा मोमेंटम नहीं दिखाई देगा। अब यहाँ पे देखिए बियर पावर हंड्रेड के पास पहुंच गया और उसके बाद आप देखिए क्या ज़बरदस्त रैली आपको देखने को मिली। कब तक मिली? जब तक कि बियर पावर हंड्रेड के पास में है। जैसे ही बियर पावर बढ़ना शुरू हुआ मार्केट साइडवे हुआ और फिर उसके बाद देखिए क्रॉस ओवर हुआ और मार्केट में डाउन ट्रेंड आया। तो ये तो रही अरुण indicator की बात। अब उसके बाद देखिए सपोर्ट के लिए हमने क्या किया है, यहाँ पे एक मूविंग एवरेज इन्वेलप लगाया है और ये मूविंग एवरेज इन्वेलप जो है इसमें मूविंग एवरेज लिया गया है विद्या। विद्या मूविंग एवरेज में खासियत यह होती है कि जब मार्केट साइडवे होता है तो ये अपने आप एक जोन बना देता है। जैसे यहाँ पे देखिए मार्केट साइडवे है, इसने जोन बना दिया, यहाँ मार्केट साइडवे है, इसने जोन बना दिया। ये और मूविंग एवरेजेस की तरह से ऊपर नीचे ऊपर नीचे नहीं करता है, एक जोन बना देता है और मोस्टली प्राइस उस जोन के अंदर में रहता है। तो इससे साइडवे मार्केट में ट्रैप नहीं होने के लिए काफ़ी मदद मिलती है और ये आपको मार्केट में साइडवे में ट्रैप होने से बचाएगा। अब जैसे यहाँ पे देखिए साइडवे मार्केट है तो एक तो अरुण indicator ने आपको सिग्नल दिया कि भाई मार्केट साइडवे है, दूसरे विद्या भी आपको एक जोन बना करके प्राइस को उसके अंदर समेट करके रखेगा। और इसमें खासियत यह है कि जब मार्केट साइडवे होगा तो विद्या का मूविंग एवरेज इन्वेलप एक्सपैंड कर जाएगा और प्राइस को अपने अंदर समेट लेगा, और जब मोमेंटम आएगा तब विद्या का मूविंग एवरेज स्क्वीज करेगा और प्राइस मूविंग एवरेज के बाहर आ जाएगा। जैसे देखिए यहाँ पे इस जगह पे देखिए कितना वाइडर हो गया और यहाँ पे देखिए कितना स्क्वीज कर गया। तो इससे फ़ायदा क्या होता है कि जब प्राइस विद्या मूविंग एवरेज के बाहर रहे तो फिर आपको ट्रेड करना है, और जब मार्केट साइडवे होगा तो ये अंदर चला जाएगा। अब इसमें विद्या के टेन के मूविंग एवरेज के साथ में हमने एक विद्या का ही तीन का मूविंग एवरेज भी लगा दिया है, जो कि आपको बहुत अच्छा सिग्नल देगा। ये ब्लू कलर का है। तो इसमें हमने तीन का जो विद्या का मूविंग एवरेज इन्वेलप लिया है, इसका काम क्या है कि जब ये विद्या के ऊपर जाए, ऊपर निकले, तो आपको एंट्री लेने का है, और जब ये अंदर में समा जाए तो आपको ट्रेड में नहीं रहने का है, ट्रेड नहीं लेने का है। जैसे यहाँ देखिए, यहाँ तीन का मूविंग एवरेज टेन के मूविंग एवरेज के अंदर में है, तो यहाँ आपको ट्रेड नहीं लेने का है। ट्रेड कहाँ लेने का है? यहाँ लेने का है। देखिए जिस जगह पे ये टेन के मूविंग एवरेज से बाहर निकला, और उसके बाद देखिए क्या ज़बरदस्त रैली आपको मिलती है। और कब तक मिलती है? जब तक कि ये मूविंग एवरेज वापस विद्या के अंदर नहीं चला जाता है। तो इस तरह से आप फुल रैली को एंजॉय कर सकते हैं और साथ में अरुण के indicator से भी आप मदद ले सकते हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों ये आपको trend reversal, sideway market, momentum, trend change, ये सब के बारे में बेहद अच्छी तरह से इंडिकेट करेगा। अब जैसे यहाँ पे देखिए मार्केट साइडवे है, विद्या एक्सपेंड करके प्राइस को अपने अंदर ले लिया, जो कि ये इंडिकेशन दे रहा है कि भाई आपको अभी ट्रेड नहीं लेने का है। और जब रैली आई तो यहाँ पे देखिए तीन का मूविंग एवरेज दस के ऊपर निकला, जो कि बता रहा है कि अब आपको एंट्री लेना चाहिए। कंफर्मेशन आपको विद्या से मिला, आप एंट्री लीजिए और देखिए क्या ज़बरदस्त आपको मोमेंटम मिला है। यहाँ पे देखिए तीन का मूविंग एवरेज विद्या के अंदर में है दस के, तो यहाँ आपको एंट्री नहीं लेने का है। तो ये तो हो गया indicator का फंक्शन। अब इसको लगाते कैसे हैं चलिए वो बता देते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम मूविंग एवरेजेस को हटा देते हैं। ये दोनों मूविंग एवरेज हट गए। अब इसको लगाने के लिए देखिए अपने indicator सेक्शन में जाएंगे, सबसे पहले आएंगे मूविंग एवरेज पे। यहाँ मूविंग एवरेज में ध्यान से देखिए, बहुत लोगों को नहीं मिलता है। मूविंग एवरेज ये है। मूविंग एवरेज के बाद पहले एम वर्ड से खोजिएगा, एम वर्ड से आपको मूविंग एवरेज मिलेगा, मूविंग एवरेज क्रॉस मिलेगा, मूविंग एवरेज डेविएशन मिलेगा, मूविंग एवरेज इन्वेलप मिलेगा। तो अपने को मूविंग एवरेज इन्वेलप पे क्लिक करने का है, ये कर दिए। तो अब देखिए पूरी स्क्रीन डार्क हो गई है। अपने फिर indicator सेक्शन में जाएंगे और जो हमने क्लिक किया है मूविंग एवरेज इन्वेलप, उसके ऊपर आएंगे और उसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक किए, अब यहाँ हमारे पास में ड्रॉप डाउन मेनू खुला। यहाँ हम पीरियड को चेंज करके कर देंगे दस और फील्ड जो क्लोज है इसको कर देंगे O H L C by four, ये वाला, इस पर क्लिक कर दिए। ये जो परसेंट दिया हुआ है इसको कर दीजिए पॉइंट और शिफ्ट को कर दीजिए सिक्स और डन कर देंगे। अब ये देखिए लग गया। और वो अपने चलेंगे तीन के मूविंग एवरेज के लिए, अगेन मूविंग एवरेज इन्वेलप पे उस पर क्लिक करेंगे और सेम प्रोसेस अपनाएंगे। अगेन indicator सेक्शन में आएंगे और उस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे पचास है इसको कर देंगे तीन और जो फील्ड है क्लोज इसको कर देंगे O H L C. O H L C का मतलब है open high low close divided by four और ये शिफ्ट टाइप परसेंट को पॉइंट कर देंगे और जो शिफ्ट है उसको पाँच की जगह एक कर देंगे और कलर जो है कलर को कर देंगे ब्लू और डन कर देंगे। तो ये आपके दोनों लग गए।
और अब उसके बाद आरून पे आते हैं। तो सबसे पहले अपने आरून को हटा देते हैं और अब indicator सेक्शन में चलते हैं और यहाँ पे ए से आप खोजिएगा तो आपको मिलेगा आरून और ये आरून लग गया। ये देखिए बड़ा रिवर्स टाइप का है और रिवर्स टाइप का होने से हमको सिग्नल लेने में दिक्कत होती है। ये मोमेंटम को असेंडिंग या डिसेंडिंग नहीं दिखाता है, जबकि हमको मोमेंटम को असेंडिंग या डिसेंडिंग रूप में देखना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, आरून के indicator पर जाएंगे, क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो वाई एक्सिस के पास में ऑप्शन दिया हुआ है इन्वर्ट वाई एक्सिस, तो इसको क्लिक करते ही indicator जो है वो उलट जाएगा। तो जब indicator उलट गया तो यहाँ पे जो सेल पावर था वो बाई पावर हो गया और बाई पावर जो है वो सेल पावर हो गया। तो अब हम क्या करेंगे, इस पे जा करके indicator पे कलर को चेंज कर देंगे ताकि हमको समझने में दिक्कत ना हो। अप को कर देंगे रेड और डाउन को कर देंगे ग्रीन। तो अब देखिए ये मोमेंटम के असेंडिंग फॉर्म में दिखाएगा। जैसे यहाँ पे देखिए क्रॉस हुआ, क्रॉस होने के बाद आप देखिए बुल पावर जो है बिल्कुल नीचे आया और बियर पावर ऊपर गया, प्राइस में शार्प फॉल हुआ, थोड़ा मोमेंटम अपने को बियर पावर का डाउन हुआ दिखाई दिया, यानी कि अब यहाँ मोमेंटम पे थोड़ा हॉल्ट लग गया। लेकिन अभी भी डाउनफॉल रहेगा क्योंकि बुल पावर जो है बिल्कुल हंड्रेड के पास में है। जब यहाँ बुल पावर बढ़ना शुरू हुआ तब देखिए प्राइस में गिरावट में कमी आई। तो अब हमको मोमेंटम के असेंडिंग फॉर्म में indicator दिखाई देगा जो कि हमारे trading के लिए ज़्यादा बेहतर है। और अब इसमें अपने सुविधा के लिए कि हमको कब तक रहना है, कब तक एग्जिट कर जाना है, अपने एक हॉरिजॉन्टल लाइन लगा सकते हैं। उसके लिए ड्रॉ ऑप्शन पे आएंगे, टूल को सेलेक्ट करेंगे, हॉरिजॉन्टल लाइन, और यहाँ पे जहाँ तक हमको मोमेंटम मिलता है वहाँ पे ले जा करके और इसको लगा देंगे। और अब देखिए ये हॉरिजॉन्टल लाइन लग गई है। आप चाहें तो यहाँ अपने प्रिकॉशन के लिए एक 93 पर भी लगा सकते हैं या छोड़ दीजिए, कोई ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह से जब तक अपोजिट पावर इस लाइन के नीचे है तब तक समझ लीजिए कि आपको मोमेंटम मिलेगा, और जैसे ही अपोजिट पावर इस लाइन से ऊपर निकल जाएगा आपको मोमेंटम नहीं मिलेगा, मार्केट साइडवे हो जाएगा। और जैसे ही अपोजिट पावर ऊपर चला गया, डोमिनेंट हो गया, तो मार्केट में रिवर्सल आ जाएगा। तो ये पहली स्ट्रेटजी है दोस्तों। अभी दो तीन स्ट्रेटजी मैं और दूंगा आपको दो तीन दिन के अंदर में। आप इसको ट्राई कीजिए, पेपर ट्रेड कीजिए, लाइव मार्केट में टेस्ट कर लीजिए। अगर आपको ये बढ़िया रिजल्ट देती है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं और इसमें आप अच्छी प्रॉफिटेबिलिटी अपनी बना सकते हैं। सबसे बेहतर बात यह है कि इसमें आपको लॉन्ग trading करने को मिलेगा और जो छोटे मोटे करेक्शंस आते हैं उससे आप घबराएंगे नहीं। तो आप जो है जब ट्रेड में एंट्री लेंगे तो अच्छा मोमेंटम मिलेगा और उसमें काफ़ी अच्छा बेनिफिट आप कमा सकते हैं। तो कैसी लगी स्ट्रेटजी दोस्तों, ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी तो भाई लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आगे भी जो मैं स्ट्रेटजीज दूंगा, इसके अलावा मैं रोज़ जो मार्केट एनालिसिस देता हूं उस सबके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और सभी भाइयों बहनों को इंडिपेंडेंस डे की हार्दिक शुभकामनाएं। मिलते हैं फिर अगले video में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।